Hello dosto, Hindi Android tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका मोबाइल डेटा बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है, आप मोबाइल में इंटरनेट बहुत ही कम यूज़ करते हैं, इसके बावजूद सुबह से शाम तक भी आपका मोबाइल डेटा नहीं चलता है, तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक देखिए। इस वीडियो में मैं आपको मोबाइल की 4 ऐसी गुप्त सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल डेटा को काफ़ी हद तक बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका 1 GB internet पूरा दिन चलेगा, फालतू का जो मोबाइल डेटा है आपका खर्च नहीं होगा और आपको इंटरनेट चलाने में पहले से बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं इन सेटिंग के बारे में तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है वीडियोस बनाने के लिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद दोस्तों आपको एक कमेंट कर देना है, सुपर वीडियो, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग्स में। यहाँ आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ आपके मोबाइल की सभी एप्लीकेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको देखना है जो बड़ी बड़ी एप्लीकेशन है, जैसे कि यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम। दोस्तों ये सभी बड़ी बड़ी एप्लीकेशन है। ये क्या करती है, मोबाइल में बैकग्राउंड में रन करती है और बहुत ही ज़्यादा मोबाइल डेटा को कंज्यूम करती है बैकग्राउंड में, और हमें पता भी नहीं चलता। हम सोचते हैं हमने मोबाइल में इंटरनेट तो यूज़ किया नहीं, तो इतनी जल्दी मोबाइल डेटा खत्म कैसे हो गया। तो दोस्तों जो बड़ी बड़ी एप्लीकेशन होती है ये बैकग्राउंड में मोबाइल डेटा को यूज़ करती है और फालतू का डेटा आपका खर्च हो जाता है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग करना है, जैसे कि फेसबुक एक बहुत ही बड़ी एप्लीकेशन है, मैं इसे ओपन करता हूं। तो यहां पर दोस्तों एक सेटिंग मिलेगी मोबाइल डेटा, इस पर क्लिक करना है। तो यहां दोस्तों आप देख सकते हैं एक सेटिंग है अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूजेज, इस सेटिंग को बंद कर देना है। ठीक है, अब मैंने इस सेटिंग को बंद कर दिया। अब क्या होगा, फेसबुक एप्लीकेशन मेरे फोन में बैकग्राउंड में मोबाइल डेटा को यूज नहीं करेगी, फालतू में खर्च नहीं करेगी। जब मैं फेसबुक एप्लीकेशन को यूज करूंगा तभी ये मोबाइल डेटा को यूज करेगी। अगर दोस्तों ये सेटिंग आप अपने फोन में करते हैं, जो भी बड़ी बड़ी एप्लीकेशन है उसके अंदर, तो आप देखेंगे आपके मोबाइल का जो डेटा है बहुत ही ज्यादा बचेगा, जल्दी खत्म नहीं होगा। इस तरह से दोस्तों आपको देख लेना है, जो भी आप बड़ी बड़ी एप्लीकेशन यूज करते हैं उसके अंदर आपको ये सेटिंग कर लेना है। आप देखेंगे आपके मोबाइल का जो डेटा है जल्दी खत्म नहीं होगा। दोस्तों दूसरी सेटिंग के लिए आपको जाना है गूगल फोटोज एप्लीकेशन में। ये एप्लीकेशन सभी एंड्रॉयड फोन में डिफॉल्ट होती है। ठीक है, अगर आप इसे ओपन करेंगे तो यहां पर आपके मोबाइल की सभी फोटोज और वीडियोस आपको देखने के लिए मिलेगी। आपको ऊपर प्रोफाइल के लोगो पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको फोटोज सेटिंग पर क्लिक करना है।
यहाँ पर दोस्तों आपको बैकअप एंड सिंक पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर मोबाइल डेटा यूजेस पर क्लिक करना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ गूगल फोटोज एप्लीकेशन का काम क्या है और इस एप्लीकेशन से कैसे आप अपने मोबाइल डेटा को बचा सकते हैं। दोस्तों गूगल फोटोज एप्लीकेशन सभी एंड्रॉयड फ़ोन में होती है। इसका काम क्या है, जब भी आप अपने फ़ोन में कोई फोटो या वीडियो लेंगे तो दोस्तों वो उसका ऑटोमेटिक बैकअप बना लेती है अपने अंदर। ठीक है, और ये बैकअप दोस्तों जब भी लेती है तो आपके मोबाइल के डेटा को यूज करती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने व्हाट्सएप के अंदर कोई 100 MB का वीडियो डाउनलोड किया, ठीक है, आपने उसे डाउनलोड कर लिया, लेकिन गूगल फोटोज उसे अपलोड करेगी अपने अंदर, उसका एक बैकअप बना लेगी और इसकी वजह से आपके मोबाइल का डेटा यूज होगा। और दोस्तों ये एक ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है जो आपको पता भी नहीं चलता और आपके मोबाइल का डेटा खर्च हो जाता है। तो यहां पर दोस्तों आपको लिमिट सेट कर देना है, डेली लिमिट जो है आपकी गूगल फोटोज की वो आपको सेट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर पहले से अनलिमिटेड सेट है, यानी कि अगर मैं अपने फोन में दिन भर में जितने भी फोटोज वीडियोस रिकॉर्ड करूंगा या फिर डाउनलोड करूंगा, गूगल फोटोज उसका ऑटोमेटिक एक बैकअप ले लेगी और मेरे मोबाइल के डेटा को कंज्यूम करेगी। ठीक है, तो यहां पर लिमिट सेट कर देना है, जैसे कि मैं सेट कर देता हूं 30 MB। अब दोस्तों क्या होगा, गूगल फोटोज सिर्फ 30 MB का ही बैकअप ले पाएगी मेरे मोबाइल में फोटोज और वीडियोस का, उससे ज्यादा नहीं ले पाएगी। तो ये सेटिंग दोस्तों आप जरूर से ट्राई कीजिए, आपके मोबाइल का जो डेटा है जल्दी खत्म नहीं होगा, फालतू में खर्च नहीं होगा। दोस्तों तीसरी सेटिंग के लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग्स में, इसके बाद जाना है आपको अबाउट फोन में, यहां पर आपको जाना है सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में और यहां पर आपको बिल्ड नंबर पर 7 बार क्लिक करना है। तो आपके फोन में एक नई सेटिंग आ जाएगी, डेवलपर ऑप्शन। अगर आप कोई MI का फोन यूज कर रहे हैं तो आपको यहां पर MIUI version मिलेगा, उस पर आपको 7 बार क्लिक करना है। तो एडिशनल सेटिंग में आपको डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग मिल जाएगी। ठीक है, तो आपको डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग को ओपन करना है और यहां पर आपको नीचे आना है एप्स वाले सेक्शन में। ये रहा एप्स वाला सेक्शन। ठीक है, तो यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको यहां पर इसे नो लिमिट पर सेट कर देना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करके आपके डेटा को, आपके मोबाइल डेटा को कंज्यूम नहीं करेगी और काफी हद तक आप मोबाइल डेटा को बचा सकते हैं। दोस्तों चौथी सेटिंग के लिए आपको जाना है यूट्यूब एप्लीकेशन में। आजकल यूट्यूब एप्लीकेशन सभी लोग यूज करते हैं, दिन भर हम यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह देखते हैं। तो आपको यूट्यूब के अंदर भी एक सेटिंग कर लेना है ताकि आपके मोबाइल का डेटा जल्दी खत्म ना हो। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने एक वीडियो को ओपन किया हुआ है, ऊपर 3 डॉट है, 3 डॉट पर क्लिक करना है। तो यहां पर एक सेटिंग मिलेगी क्वालिटी, आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है।
तो यहाँ पर दोस्तों सभी लोग एक गलती करते हैं, इसे ऑटो पर सेट कर देते हैं। अगर आप यहाँ पर क्वालिटी को ऑटो पर सेट करके रखेंगे, इसके बाद क्या होगा, जब भी आपके फोन में आपको नेटवर्क अच्छा मिलेगा, इंटरनेट की स्पीड अच्छी मिलेगी, तो यूट्यूब वीडियो को फुल HD में प्ले करेगा, जिसकी वजह से आपके मोबाइल का डेटा बहुत ही जल्दी कंज्यूम हो जाएगा, बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, इसे 360 पिक्सल या 480 पिक्सल पर सेट करके रख देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, आपकी जो वीडियो है फुल HD में प्ले नहीं होगी और जो आपका मोबाइल का इंटरनेट है वो जल्दी खत्म नहीं होगा। तो ये सेटिंग आप जरूर से ट्राई कीजिए, आप देखेंगे आपके मोबाइल का जो इंटरनेट डेटा है जल्दी खत्म नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी मोबाइल डेटा को बचाने के लिए 4 सीक्रेट सेटिंग। इस वीडियो को दोस्तों अपने सभी फैमिली मेंबर, अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर कर दीजिए। वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, आपका एक लाइक मुझे बहुत ही ज्यादा मोटिवेट करता है वीडियोस बनाने के लिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.